भैया और भैया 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 प्याज नहीं देते भैया। भैया थोड़ा उनके लिए प्याज भी डाल दीजिए। भैया बहुत अच्छे से धुलाई करते हैं।
हमें आके कुछ ही घंटे हुए थे कोलकाता में और हम वहाँ का फेमस ट्राम देख रहे थे कि अचानक हमारी दाईं तरफ से किसी के पिटने की आवाज आई। जब नजरें घुमाया उधर तो देखा कि वहाँ तो कराटे क्लास चल रहा था। थोड़ा सा और जूम किया तो पता चला एक पराठे को उसकी नानी याद दिलाई जा रही थी। हमारा दिलचस्पी और बढ़ गया उसकी ओर, हम वहाँ पहुंच गए। इस पराठा बनाने की इस टेक्निक कोई नई नहीं है कोलकाता में, बहुत सालों से ही चले आ रहा है इधर और बहुत फेमस यहाँ पे। लोग बाहर से भी आते हैं ये पराठा चखने के लिए इधर। पराठे को ऐसे पिटता हुआ देख मुझे मेरे बचपन के दिन याद आ गए जब हमारे पापा भी हमारी पिटाई कुछ इसी तरह ही करते थे। इतना सब देखने के बाद हमारे बहन के अंदर का फूड ब्लॉगर जाग गया। उसने आज हमें कहा कि आज पूरा वीडियो वो ही होस्ट करेगी और मैं कैमरे के पीछे रहूंगा। और आप सबसे भी निवेदन रहेगा कि पूरा वीडियो एंड तक देखिए और हमारे बहन के ब्लॉगिंग स्टाइल को रेट करिएगा आउट ऑफ टेन।
भैया आपसे एक बात पूछना है, पिछले जन्म में आपका पराठा के साथ कुछ दुश्मनी थी क्या, जो आप उसको इतना पीट रहे हो?
इसका नाम ही वैसा है, petai paratha.
और भैया आप ऐसे इसको पीट रहे हो, आपका हाथ को कुछ लग नहीं रहा है?
लगता है।
लगता है ना भैया। कैसे मतलब कि यहाँ पे ये सब कैसे देते हैं?
चौदह रुपया सौ।
चौदह सौ?
चौदह रुपया एक सौ ग्राम।
एक सौ ग्राम को चौदह सौ रुपया।
अबे बहरी कहीं की।
एक सौ ग्राम का चौदह रुपया दाम।
लो बाजू वाली आंटी भी इस पे हंस रही है।
सॉरी सॉरी सौ ग्राम चौ सॉरी
अबे जल्दी बोल, सुबह पनवेल के लिए निकलना है।
सौ ग्राम चौदह रुपया, अब पूरा छह सौ रुपया। तो भैया ने बोला कि सौ ग्राम का चौदह रुपया और पूरा साढ़े छह सौ। यहाँ पे ना तेरे को सौ ग्राम का चौदह रुपया में मिलता है और ये जो पूरा ना साढ़े छह सौ ग्राम लगभग है, जो कि इनका प्राइस है ninety one to ninety four.
Finally मेरी बहन ने कर दिया। दोस्तों ताली मारो रे, मारो मारो मारो।
चल चल अभी खा के देखते हैं कि कैसा लगता है। इतना तो पीटे हैं बेचारे को, पीट पीट के हालत खराब हो गई है। पर
इसको नहीं मारने से ना नरम नहीं होगा।
नहीं मारने से नरम नहीं होगा। भैया मुझे दीजिए ना, थोड़ा सा दीजिएगा, सौ ग्राम, सौ ग्राम ज्यादा हो जाए ना। हाँ इतना ही मुझे दीजिए, इतना ही मुझे दीजिए, ठीक है? मैं इतना खाऊंगी।
सौ ग्राम का आधा आधा करके दे दीजिए।
नहीं नहीं ये मैं पूरा खाऊंगी, नहीं दूंगी। सौ ग्राम का आधा आधा। ठीक है मैं ये खाऊंगी, फिर आलू दम भी खाऊंगी। प्याज नहीं देते भैया? भैया वो जो आलू मटर ने बोला आप वो अलग से देते हैं क्या? ना इसका प्राइस लगता है आलू दम का। यार नरम है यार। भैया और जोर से मारो और नरम होगा। थोड़ा गिर गया, सॉरी सॉरी। आलू दम के साथ ना और मजे आ रहे हैं, बहुत सॉफ्ट है और मैदा से बना है तो ऑब्वियसली बहुत टेस्टी लगेगा, क्योंकि मैदा का चीज टेस्ट होता है।
हम्म बहुत सॉफ्ट है, बहुत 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 सॉफ्ट है।
अरे सॉफ्ट तो है पर ये काला काला क्यों दिख रहा है यार? अरे दीदी अपना काला चश्मा तो उतारो।
तो ये petai paratha ना बहुत अट्रैक्टिव लगा क्योंकि उड़ीसा में नहीं है ये वाला चीज, petai paratha तो नहीं है। हेड्स ऑफ टू हिम, इतना गर्मी में वो जो अपना तावा में ना अपने हाथ से उसको पलट रहे हैं, फिर उसको मार रहे हैं, उनको बहुत लगता होगा। उन्होंने बोला भी है तो उनको लग रहा है बोल के। भैया वो आलू मटर करी दीजिए ना। अगर तुमको ना आलू दम खाना है ना इसके साथ में तो इसका चार्ज लगता है, बट इसका चार्ज नहीं लगता है आलू मटर करी का। बट आलू दम ना बहुत टेस्ट है, इसलिए पैसा ले रहे हैं। हम्म ये भी कम नहीं है। हम्म ओए होए होए होए, हम्म दिल से निकल रहा है।
हाँ बेटा, जिस तरह से तू खा रही है ना तो सुबह टॉयलेट पे भी निकलेगा। पोई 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 पोई। इन भुक्कड़ लोगों को इस तरह से खाते देख बाजू में जाते हुए एक इंसान को लगा शायद यहाँ पे फ्री में खाना मिल रहा है, तो वो भी वहाँ आ गया खाना मांगने।
आलू दम खाओगे क्या आलू मटर? अब दे दीजिए भैया, थोड़ा उनके लिए प्याज भी डाल दीजिए। खुश।
बहु बाजार मोड़,
बो बाजार मोड़, वेस्ट बंगाल, कोलकाता।
गोइंका कॉलेज है।
मैं तो बोलूंगी कि जो भी ना कैलकाटा घूमने आ रहा है ना, ये petai paratha तो ट्राई करना ही बनता है। भैया बहुत अच्छे से धुलाई करते हैं, शादी के बाद लगा कि अपने बच्चों को भी बहुत अच्छे से धुलाई करेंगे। तो गाइज ये वीडियो में बस इतना ही, अभी मुझे खाना एंजॉय करना है, तो हम लोग आपको फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक अलग खाने के साथ में। वीडियो का ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, बिल्कुल करना है शेयर। आहा, नाक से पानी निकल रहा है। ए इसको काट देना।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक का बटन तो दबा दो एटलीस्ट, और अगर बहुत पसंद आया तो प्लीज पेज को भी फॉलो कर दो और यूट्यूब में जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, क्योंकि आगे बहुत भयंकर भयंकर वीडियोस आने वाले हैं गाइस। Stay tuned.